हेलो एवरीवन, सो आज के सेशन में हम बात करेंगे यहाँ पे Jump और Label ऑपरेशंस के बारे में, है ना। किस तरीके से tia portal में Jump और Label ऑपरेशंस परफॉर्म किए जाते हैं वो सारी चीज़ें अपन देखने वाले हैं, है ना। सो यहाँ पे अगर अपन देखें तो सबसे पहले Jump के बारे में बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, जो भी मेरी PLC होती है वो एक स्कैन साइकिल चलाती है मेरे नेटवर्क को स्कैन करने के लिए, है ना। जो भी मेरा लॉजिक लिखा हुआ है टॉप से बॉटम स्कैन होता है, है ना। लेकिन jump instruction क्या करता है, बीच में इंटरप्शन का काम करता है, है ना। जैसे ही jump instruction एक्टिव करते हो आप तो एक नेटवर्क से लेके एक पर्टिकुलर नेटवर्क तक की नेटवर्क्स को स्कैन नहीं किया जाता है, है ना। तो और फिर उसके आगे जो भी इंस्ट्रक्शंस है उनको इस, उनकी स्कैनिंग कंटिन्यू की जाती है। तो यहाँ पे Jump और Label दोनों का यूज़ किया जाता है, है ना। किस तरीके से अपन Jump और Label का यूज़ करेंगे वो अपन tia portal के सॉफ्टवेयर में देखेंगे। और यहाँ पे एक jump if not instruction होता है जो कि Jump का टोटली रिवर्स होता है, वो भी अपन देखने वाले हैं। तो यहाँ पे अपन देखते हैं किस तरीके से Jump का यूज़ करता है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक एनओ लेता हूँ, है ना। ये मैंने एक एनओ लिया, ठीक है, और एक आउटपुट ले लिया, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी एक एनओ ले लो और एक यहाँ पे अपन jump instruction ले लेते हैं, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ अभी, यहाँ पे कुछ अपन नया टैग ले लेंगे, है ना। तो यहाँ पे मैं एक एनओ ले लेता हूँ और फिर से एक आउटपुट ले लेता हूँ, ठीक है। सो ये मेरा आउटपुट होगा, ठीक है। इसकी ज़रूरत नहीं है अपने को, इसको हटा देता हूँ। एक और एनओ ले लेते हैं और एक आउटपुट ले लेता हूँ, है ना। और इसी तरीके से मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक और एनओ ले लेता हूँ और एक आउटपुट लगा देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैंने ये बनाया है। और यहाँ पे अपन एक label instruction ले लेते हैं। Jump तो ये लगा दिया अपन ने, लास्ट में अपन यहाँ पे एक Label लगा देते हैं। यहाँ पे Label लगा दिया मैंने, है ना। तो बेसिकली होना क्या वाला है यहाँ पे, जब भी jump instruction एक्टिव होगा तो Jump से Label के बीच में जितनी भी नेटवर्क्स रहेगी वो उसकी स्कैनिंग अपन स्किप कर देंगे, है ना। तो यहाँ पे कैसे करना है ये देखते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले एक एड्रेस ले लेता हूँ मेमोरी का, है ना। मेमोरी बिट से अपन ट्राई करेंगे इसको, मेमोरी बिट से एक्टिव करेंगे मेरे एड्रेस क्यू ज़ीरो डॉट ज़ीरो को। सिमिलरली यहाँ पे अपन मेमोरी बिट दे देते हैं एम ज़ीरो डॉट वन, ठीक है। और यहाँ पे एड्रेस दे देते हैं Q zero dot one, sorry यहाँ पे अपन एड्रेस दे देंगे ए बी सी, कुछ भी दे दो, है ना, इसमें फ़र्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे ये ए बी सी दे दिया मैंने इसको फॉर द टाइमिंग। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एम ज़ीरो डॉट टू कर देता हूँ, इसको अपन कर देते क्यू ज़ीरो डॉट टू, है ना, क्यू ज़ीरो डॉट वन कर देंगे इसको, क्यू क्यू ज़ीरो डॉट वन कर देते हैं, ठीक है। इसी के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आ, ये एम ज़ीरो डॉट टू कर दिया और ये हो गया, है ना। इसी के बाद अपन क्या करेंगे, यहाँ पे एम ज़ीरो डॉट थ्री कर दो इसको और यहाँ पे क्यू ज़ीरो डॉट टू कर दो, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे Label है तो ये जो jump पे एड्रेस दिया है वही एड्रेस अपन यहाँ पे दे देंगे, जो कि ए बी सी दिया है अपन ने, तो यही चीज़ यहाँ पे दे देते हैं ए बी सी, है ना। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे एक और एड्रेस लेना है एम ज़ीरो डॉट फोर और यहाँ पे क्यू ज़ीरो डॉट थ्री कर दो इसको, ठीक है। इतना करने के बाद मैं इसको डाउनलोड करता हूँ और फिर इसको अपन चला के देखते हैं। इसको डाउनलोड करने के बाद अपन इसको मॉनिटर मोड में लेके चले जाते हैं, ऑनलाइन लेके चले जाओ पहले। ऑनलाइन मोड में जाने के बाद मैं इसको मॉनिटर कर लेता हूँ, है ना, मॉनिटर मोड में आ चुके। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इन इनपुट्स को यहीं से अपन एक्टिव करेंगे, क्योंकि मैंने मेमोरी बिट ले रखी है तो मॉडिफाई यहाँ से डायरेक्ट हो जाएगा। तो ये जैसे ही मैं इसको मॉडिफाई करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे ये मेरा आउटपुट हाई हो रहा है, है ना। सिमिलरली अगर आप देखोगे तो सारे आउटपुट्स हाई हो जाएंगे करस्पॉन्डिंग टू द इनपुट. जैसे ही मैं इसको भी एक्टिवेट करूँगा ये भी हाई हो जाएगा, सिमिलरली इसको भी एक्टिवेट करेंगे तो ये भी हाई हो जाएगा, है ना, इस तरीके से। सिमिलरली लास्ट वाला नेटवर्क भी अपन एक्टिव करेंगे तो ये हाई हो जाएगा, है ना। अब मैं इन सबको डीएक्टिवेट कर देता हूँ, फिर अपन ऑब्जर्व करेंगे कि मैं jump को एक्टिवेट करूँगा, फिर इसको मैं मॉडिफाई करके ज़ीरो कर देता हूँ, इसको फिर से अपन देखते हैं, इसको फिर से ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से इसको भी मैं ज़ीरो कर देता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद लास्ट वाले नेटवर्क को भी अपन ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद अब मैं इसमें jump को एक्टिव करते हैं अपन, जैसे ही मैंने Jump को एक्टिव किया तो अब जो नेटवर्क्स हैं, ये जो Jump और Label के बीच की जो नेटवर्क्स है ये एक्टिव नहीं होगी। अगर मैं इसका इनपुट एक्टिव करना चाहूँगा तब, है ना। अगर आप इसको एक्टिवेट करना चाहते हो तब भी ये एक्टिवेट नहीं होगी। मैं इसको वन करता हूँ तब भी आप देख सकते हो मैं एक्टिवेट नहीं कर, नहीं कर पा रहा हूँ इसको, है ना। सिमिलरली इसको भी नहीं कर पाएंगे अपन, क्योंकि ये Jump और Label के बीच के इन्फ्लुएंस में है। तो जब तक ऐसा होता रहेगा तब तक मैं ये जो Jump और Label के बीच के नेटवर्क है उनको स्कैन नहीं करेगा PLC, और लास्ट वाली नेटवर्क को आप एक्टिव कर सकते हो क्योंकि ये Jump से, Jump और Label के इन्फ्लुएंस से बाहर है, है ना। तो ये देखो आप, ये एक्टिवेट हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे ही मैं इस Jump को डीएक्टिवेट करूँगा, ठीक है, जैसे ही अपन इस Jump को ज़ीरो करते हैं, ठीक है, तो आप देख सकते हो अपन ने इसको एक्टिव किया था तो ये वापस से एक्टिव हो गई है, ठीक है। इस तरीके से अपन यूज़ करते हैं यहाँ पे इन नेटवर्क्स का, है ना, जंप्स का और Label का।